दीपक सर जी के में आप लोगों का स्वागत है। मैं दीपक चौधरी आप लोगों के लिए लेके आया हूँ साइंस के अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आपको BIHAR_POLICE GROUP D NTPC और एनी अदर कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाएगा। तो ज़्यादा बात न करते हुए हम लोग क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और हम लोग जैसे कि बताए हुए हैं, बताया हुआ हूँ कि एक तारीख से न्यू शेड्यूल जारी होगा, एक तारीख को जारी होगा वो शेड्यूल, दो तारीख से वो शेड्यूल के हिसाब से क्लास होगा। तब तक हम लोग ऐसे क्लास कर लेते हैं कुछ दिन के लिए। एक तारीख से जो शेड्यूल हम लोग का जारी होगा वो शेड्यूल के हिसाब से क्लास होगा। तो क्वेश्चन इस प्रकार है, अधिक गर्मी को सहन करने वाला जानवर है। अधिक गर्मी को सहन करने वाला इनमें से कौन सा जानवर है? भैंस, गाय, बकरी, गधा। तो इनमें से कौन सा है? आपको क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर एक का आंसर सी, अधिक गर्मी को सहन करने वाला जानवर बकरी है। अधिक गर्मी को सहन करने वाला जानवर बकरी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको, निम्नलिखित में से कौन सबसे लंबा पक्षी है? निम्नलिखित में से कौन सबसे लंबा पक्षी है? तो सबसे लंबा पक्षी शुतुरमुर्ग, सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग और सबसे बड़ा अंडा शुतुरमुर्ग का ही होता है। ठीक है, ये तीन क्वेश्चन आपको एक आंसर में याद रखना है, शुतुरमुर्ग, शुतुरमुर्ग और शुतुरमुर्ग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का है, देखिए निम्नलिखित सूचियों का मिलान करें। बोल रहा है निम्नलिखित सूचियों का मिलान करें। तो अब इसमें हमको मिलान करना है जो किससे किसको कनेक्टेड है। मतलब कि देखिए आविष्कार और आविष्कारक, आविष्कार और आविष्कारक। तो हमको ये पता करना आविष्कार आविष्कारक। तो जेनर, जेनर ने क्या चीज़ का आविष्कार किया था? एडवर्ड जेनर ने, एडवर्ड जेनर, पूरा नाम जेनर यहाँ पर लिखा हुआ है लेकिन पूरा नाम एडवर्ड जेनर होगा। ठीक है, एडवर्ड जेनर ने क्या चीज़ का आविष्कार किया था? टीका का आविष्कार किसने किया था? एडवर्ड जेनर ने किया था। उसके बाद वॉटसन, क्या है वॉटसन, इसमें आपको वॉटसन, वॉटसन ने क्या चीज़ का खोज किया था? वॉटसन ने क्या चीज़ का खोज किया था? वॉटसन ने आपको डबल हेले, हेलिक्स, डबल हेलिक्स का, डबल हेलिक्स का खोज वॉटसन ने किया था। ठीक है, नेक्स्ट है आपको लैंडस्टीनर, लैंडस्टीनर ने क्या चीज़ का खोज किया था? लैंडस्टीनर ने रक्त समूह का खोज किया था। किसका खोज किया था? रक्त समूह का खोज लैंडस्टीनर ने किया था। और स्टीवन फ्लेमिंग ने, स्टीवन फ्लेमिंग ने किसका? पेनिसिलिन का खोज स्टीवन फ्लेमिंग ने किया था। ठीक है, तो इसका आंसर आपको सी हो जाएगा, इसका आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, तो आप लोग मिला सकते हैं। जेनर क्या हो गया आपको? जेनर हो गया आपको टीका, अब मैंने बता दिया है, इसमें आपका आंसर होगा सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों को, मधुमक्खी का जहर है, मधुमक्खी का जहर है कैसा होता है? मधुमक्खी का जहर कैसा होता है? अम्लीय होता है, क्षारीय होता है, नून खड़ा होता है या प्रोटीन होता है? तो मधुमक्खी का जो जहर होता है मधुमक्खी का जहर जो होता है आपको अम्लीय होता है। क्या होता है? अम्लीय होता है। मधुमक्खी का जहर अम्लीय होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचवा नंबर क्वेश्चन, एक आलू कंद को दो हिस्सों में काट दिया जाता है। एक आलू कंद को दो हिस्से में काट दिया जाता है। आयोडीन घोल की कुछ बूंदे को किसी एक आधे हिस्से की काटी सतह पर रखा जाता है तो रंग में क्या परिवर्तन देखने को मिलेगा? रंग में क्या परिवर्तन देखने को मिलता है? तो परिवर्तन ये होता है जो भूरे से नीला, नीला या काला हो जाता है, भूरे से नीला या काला हो जाता है। अब देखिए आलू का जो कंद होता है, जो हिस्से में कटा हुआ हिस्सा, आयोडीन की घोल जो कुछ बूंदे उस पर डालने पर आलू का जो कटा हुआ क्या होता है हिस्सा भूरा होता है। आधे हिस्से में क्या होता है, कटी हुई सतह पर बोल रहा है आयोडीन का कलर छींट दिया जाता है। तो आयोडीन का कलर छींट देने से क्या होता है, आपने देखे भी होंगे जो आयोडीन का कलर छींट देने से नीला और काला हो जाता है, ठीक है। नमक पर ऐसा आप लोग ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार है, पॉक्सिंग, पॉक्सिंग रोग के खिलाफ उपचार के विकास में योगदान के लिए निम्नलिखित में से किसे नोबेल पुरस्कार दिया गया? पॉक्सिंग रोग के खिलाफ उपचार के विकास में योगदान के लिए निम्नलिखित में से किसे नोबेल पुरस्कार दिया था? तो अरविंद कॉलर्सन को, अरविंद, अरविंद कॉलर्स को, अरविंद कॉलर्स को दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंटी इंफ्लेमेटरी के रूप में कौन सी दवा का उपयोग किया जाता है? एंटी इंफ्लेमेटरी के रूप में कौन सी दवा का उपयोग किया जाता है? तो प्रेडन, प्रेडी, प्रेडनिसोन, प्रेडिनिसोन, प्रेडिनिसोन, कौन सा? प्रेडिनिसोन, प्रेडनिसोन, ठीक है, प्रेडिनिसोन किसका उपयोग किया जाता है? प्रेडिनिसोन का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इस प्रकार है, एंटी, एंटी डी प्रोसेट के रूप में किस दवा का उपयोग किया जाता है? एंटी डी प्रोसेट के रूप में किस दवा का उपयोग किया जाता है? तो इसमें आपको क्या हो जाएगा? ब्रूपेपिन, ब्रू, बुप्रोपिन, ब्रूपोपिन, ठीक है, ब्रू, ब्रूपोपिन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्लूकोमा को ठीक करने के लिए कौन सी दवा का उपयोग किया जाता है? ग्लूकोमा को ठीक करने के लिए कौन सी दवा का उपयोग किया जाता है? तो ग्लूकोमा को ठीक करने के लिए लेंटो, लेटानोप्रोस्टा, लेटानोप्रोस्टा का उपयोग किया जाता है। किसका? लेटानोप्रोस्टा का उपयोग किया जाता है, लेटानोप्रोस्टा का उपयोग किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार है, एंटी डायबिटिक, एंटी डायबिटिक दवा के रूप में किस दवा का उपयोग किया जाता है? एंटी डायबिटिक का दवा के रूप में किस दवा का उपयोग किया जाता है? मेंटफॉर्मिन। किसका? मेंटफॉर्मिन का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? मेंटफॉर्मिन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको, डैश डैश एक प्रबल दवा है जिसकी डॉक्टरों लोगों को उन्हें शांत करने या उन्हें सोने में मदद करने के लिए देता है। कौन सी दवा है जिसको डॉक्टर शांत करने, जैसे कि कोई पागल है उसको शांत करने, गुस्से को शांत करने या उसको सोने में मदद करने के लिए देता है, ऐसा कौन सा दवा है? तो बॉबी ट्यूरेट, बॉबी ट्यूरेट, बॉबी ट्यूरेट है इस दवा का नाम, बार्बिट्यूरेट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृत्रिम दिल का आविष्कार डैश के द्वारा किया गया था। कृत्रिम दिल का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो कृत्रिम दिल का बहुत IMPORTANT QUESTION है, पॉल बिच्चल के लिए, पॉल बिच्चल के लिए किया गया था। किसके लिए किया गया था? पॉल विंचल के लिए। कृत्रिम दिल का पॉल बिंचल के लिए किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एंटी एंटीबायोटिक के रूप में किस दवा का उपयोग किया जाता है? एंटीबायोटिक के रूप में किस दवा का उपयोग किया जाता है? तो आपको किस इसमें इसका आंसर होगा एजिथ्रोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन किसका उपयोग किया जाता है? एजिथ्रोमाइसिन का उपयोग किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चौदह नंबर क्वेश्चन है, एलर्जी को ठीक करने के लिए किस दवा का उपयोग किया जाता है? एलर्जी को ठीक करने के लिए किस दवा का उपयोग किया जाता है? फेक्सोफेनाडीन, फेक्सोफेनाडीन किसका उपयोग किया जाता है? फेक्सोफेनाडीन का प्रयोग किया जाता है एलर्जी को दूर करने के लिए, फेक्सोफेनाडीन का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए तरफ हम लोग चलते हैं। सामान्य, एक सामान्य व्यक्ति में दिल की धड़कन की औसत दर प्रति मिनट कितना है? तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, इसका आंसर सबको देना चाहिए। तो इसका आंसर होगा आपको बहत्तर का, मतलब बहत्तर बार, सी नंबर आंसर होगा, बहत्तर बार धड़कता है। एक सामान्य मनुष्य में दिल की धड़कन की औसत दर प्रति मिनट बहत्तर बार होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सोलह नंबर, चिंता, चिंता निवारक दवा के रूप में किस दवा का उपयोग किया जाता है? चिंता निवारक दवा के रूप में किस दवा का उपयोग किया जाता है? डाइजेपा, डाइजेपाप, डाइजेपाम, जेमा, जेपाम, डाइजेमा, डाइजेपाम का उपयोग किया जाता है। किसका? डाइजेपाम का, जेपाम का उपयोग किया जाता है, ठीक है। थोड़ा अटपटा सा नाम सब इस सब का है, दवा सब का, जिसको हम लोग को लेकिन याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार वर्ल्ड, वर्ल्ड फ्लू का वायरस किस तापमान से सबसे अधिक भोजन के माध्यम से पोषित नहीं किया जा सकता है? तो मतलब जो बर्ड फ्लू के अनुसार जो है आपको वायरस जो है किस तापमान पर भोजन के माध्यम से आपको पोषित नहीं किया जा सकता है? तो सत्तर डिग्री सेल्सियस पर अगर आप उस भोजन को पोषित करते हैं तो आपके शरीर में वो वायरस नहीं जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन है, मधुमक्खी का जहर है, मधुमक्खी का जहर कैसा है? तो मधुमक्खी का जहर अम्लीय है, ये रिपीटेड क्वेश्चन हो गया, मधुमक्खी का जहर अम्लीय है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं।
वह तेल जो ड्रॉप्सी का कारण है, वह तेल जो ड्रॉप्सी का कारण है क्या कहलाता है? तो वह तेल जो ड्रॉप्सी का कारण है वो अजी, अजीमोन तेल कहलाता है। क्या कहलाता है? अजीमोन तेल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। काफी इंपॉर्टेंट सेशन है, इसको पूरा क्लास देखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा स्तनपायी है? तो सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? वेल है। कौन सा? वेल, नीला वेल, जो वेल मछली है वो होता है सबसे बड़ा स्तनपायी नीला वेल। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, भारी शराब का सेवन करने वाले लोग आमतौर पर मर जाते हैं, क्यों? क्यों मर जाते हैं? तो इसका रीजन है सिरोसिस, सिरोसिस, इसका रीजन है सिरोसिस। भारी शराब सेवन करने वाले लोग आमतौर पर मर जाते हैं, इसका कारण क्या है? सिरोसिस है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अधिकतम जैविक शक्ति, अधिकतम जैविक शक्ति किससे होती है? अधिकतम जैविक शक्ति किसमें होती है? तो गामा किरणें में अधिकतम जैविक शक्ति होती है, ठीक है। गामा किरणें में जो होता है अधिकतम जैविक शक्ति होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार है, एंजाइम को प्रोटीन भाग को किस रूप में माना जाता है? एंजाइम के प्रोटीन भाग को किस रूप में माना जाता है? एंजाइम के प्रोटीन भाग को किस रूप में माना जाता है? पोएंजाइम, पोएंजाइम माना जाता है। क्या माना जाता है? पोएंजाइम माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सबसे छोटी पक्षी है? निम्नलिखित में से कौन सबसे छोटी पक्षी है? तो humming bird, humming bird, humming bird जो है आपको सबसे छोटी पक्षी है। हमिंग बर्ड सबसे छोटी पक्षी, जिसे ऑस्ट्रिच भी कहा जाता है, जिसे ऑस्ट्रिच भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल, अलसी किससे प्राप्त किया जाता है? अलसी जो है किससे प्राप्त किया जाता है? तो अलसी सन से प्राप्त किया जाता है, फ्लैक्स। अलसी सन से प्राप्त किया जाता है, मतलब कि फ्लैक्स से प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिसमस कारक किसमें शामिल है? क्रिसमस कारक किसमें शामिल होता है? तो रक्त स्कंदन में, ब्लड सर्कुलर में, मतलब रक्त स्कंदन में क्रिसमस कारक शामिल होते हैं, जिसे हम ब्लड ब्लड सर्कुलेशन भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 27 नंबर है, पृथक्कृत प्रोटीन की पहचान करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली ब्लॉटिंग तकनीक क्या है? पृथक प्रोटीन की पहचान करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली ब्लॉटिंग तकनीक क्या है? पश्चिमी ब्लॉटिंग। क्या है? इस तकनीक का नाम है पश्चिमी ब्लॉटिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको, बालों में निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो बालों में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? केरातिन। बालों में आपको केरातिन, केरातिन प्रोटीन पाया जाता है। बालों में आपको केरातिन प्रोटीन पाया जाता है। बहुत IMPORTANT QUESTION है जो कि आपको अक्सर पूछा जाता है NTPC GROUP D के एग्जामों में। स्वच्छता और परिवार कल्याण मंत्रालय ने डैश के लिए परीक्षण और उपचार नीति के रूप की है, शुरू की है। स्वच्छता और परि-, परिवार कल्याण मंत्रालय ने डैश के लिए परीक्षण और उपचार नीति शुरू की है। एचआईवी के लिए जो है आपको परीक्षण और उपचार नीति शुरू की है। किसके लिए? एचआईवी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉर्मिंग, फॉर्मिक एसिड किसके द्वारा निर्मित होता है? फॉर्मिक एसिड किसके द्वारा? तो फॉर्मिक जो होता है आपको लाल चींटी के द्वारा निर्मित होती है। फॉर्मिक एसिड लाल चींटी के द्वारा निर्मित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ हम लोग चलते हैं। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी पर सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? तो वो भी आपको शुतुरमुर्ग होगा। जीवित पक्षी में शुतुरमुर्ग, सबसे बड़ा जीवित पक्षी शुतुरमुर्ग। बत्तीस नंबर है, नाखूनों में निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो नाखून में आपको कौन सा? केरातिन। जैसे कि बाल में भी केरातिन प्रोटीन पाया जाता है और नाखून में भी केरातिन प्रोटीन पाया जाता है। बाल में भी केरातिन प्रोटीन और नाखून में भी केरातिन प्रोटीन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के हम लोग जब BIOLOGY का अगर क्लास करेंगे तो हम लोग बताएंगे जो केरातिन प्रोटीन जो होता क्या है, ठीक है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, पुरुषों युग्मों को क्या कहा जाता है? पुरुष युग्म को क्या कहा जाता है? तो स्पर्म कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्पर्म कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। निम्नलिखित, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। प्रजनन का तरीका है, निम्नलिखित मिलान करके प्रजनन का तरीका जीव का। तो आपको क्या है? विखंडन। सबसे पहले जो है आपको विखंडन। तो विखंडन आपको कहाँ होता है? प्लेनेरिया में, ठीक है, ये भी ठीक है। पुनर्जा, पुनर्जन्म अमीबा में होता है, नवोदित हाइड्रा में होता है। तो इसका मतलब ए आंसर इसका राइट होगा, ए आंसर राइट होगा, ठीक है। ये था आपका महत्वपूर्ण सेशन, कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के साथ। आशा करता हूँ क्लास अच्छा लगा हो। क्लास अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और शेयर भी क्या कीजिए अपने दोस्तों में, जो कि आगे भी स्टूडेंट पढ़ सके। तो क्लास अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। जय हिंद।